सो नेक्स्ट चैप्टर हमारा जो होगा आपका प्लांट ग्रोथ एंड हार्मोन वाला होगा। ये हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपका जो ट्वेल्व और थर्टीन चैप्टर, सॉरी थर्टीन और फोर्टीन चैप्टर वो थोड़ा हार्ड होगा समझने के लिए, इसलिए पहले फिफ्टीन कर लेते हैं देन ट्वेल्व, और उससे अच्छा होगा कि हम बाकी के चैप्टर्स ख़त्म कर लें, अपना इलेवेंथ का मतलब जो सिलेबस होगा वो हमारा फिनिश होने लग जाएगा, तब हम उन दो चैप्टरों को कर लेंगे, क्योंकि उनमें से जो होगा आपका पूरा पढ़ना पड़ेगा आपको और पूरा समझना पड़ेगा, पूरा N C E R T line to line पढ़ना पड़ेगा। इसमें ऐसा है ट्वेल्व चैप्टर और फिफ्टीन में कि आपको सिर्फ याद करना है, ठीक है। सबसे पहले प्लांट ग्रोथ की बात करेंगे तो आपका जो प्लांट ग्रोथ होता है वो एनिमल में अलग और प्लांट्स में अलग होता है। सबसे प्लांट प्लांट ग्रोथ क्या होती है, ओपन टाइप की होती है, तो आपके नए सेल बनते रहते हैं थ्रू आउट द लाइफ. और प्लांट ग्रोथ क्या होती है, इनडिटर्मिनेट होती है। इनडिटर्मिनेट मतलब आप पता नहीं कर सकते कि कितने सेल्स ऐड हुए, ठीक है। प्लांट ग्रोथ इज़ लोकलाइज्ड, मतलब कहाँ कहाँ पे आपके सेल ऐड होंगे वो आपको पता होता है। Plant differentiate is also open, differentiate मतलब किस तरफ को वो डिफ्रेंशिएट करेंगे वो भी ओपन रहता है। मेजरमेंट ऑफ प्लांट ग्रोथ, तो सबसे पहले आपके पास ग्रोथ जो होता है वो साइटोप्लाज्म के बढ़ने से होता है, और आपका सिंगल सेल भी बढ़ेगा तो उसकी वजह से भी आपका प्लांट ग्रो करेगा। ऑक्सोनोमीटर क्या होता है, आपका ग्रोथ इन लेंथ मेजर कर सकता है ऑक्सोनोमीटर, ठीक है। उसके बाद एनसीईआरटी में दो एग्जांपल हैं। मेज में क्या होता है, आपका सेल नंबर बढ़ते हैं और वाटरमेलन में आपका वॉल्यूम बढ़ता है। ग्रोथ रेट क्या होता है, ग्रोथ रेट आपके दो तरीके के होते हैं, अर्थमेटिक और जियोमेट्रिक। तो यहाँ पे लिखा हुआ है अर्थमेटिक और जियोमेट्रिक। अर्थमेटिक में यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कि एक सेल से आपके दो सेल बने, फिर एक सेल जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। फिर उस सेल, दूसरे सेल से क्या हो गया, दो बनेंगे, उसमें से एक सेल कांस्टेंट हो जाएगा, दूसरे सेल डिवाइड करते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे L T L naught plus R T, तो ग्राफ कैसा आएगा आपका, ऐसा वाला आएगा। और यहाँ पे आर जो है वो अर्थमेटिक ग्रोथ रेट है, क्या है, अर्थमेटिक ग्रोथ रेट। तो इक्वेशन याद रखनी है और ग्राफ याद रखना है अर्थमेटिक ग्रोथ का। जियोमेट्रिक ग्रोथ की बात करें, जियोमेट्रिक ग्रोथ में आपका क्या है, सबसे पहले ज्योमेट्रिक ग्रोथ में क्या होता है, हर सेल जो आपका बना है वो आगे डिवाइड करेगा, और यहाँ पे आर आपके पास कांस्टेंट आएगा, ज्योमेट्रिक ग्रोथ रेट, और आपका जो कर्व बनेगा वो सिग्मोइड बनेगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये जो ग्राफ है इसमें सारे फेज याद करने, सबसे पहले जो होगा लैग होगा, फिर लॉग होगा, फिर स्टेशनरी फेस होगा, क्योंकि आपका एक क्वेश्चन आई थिंक यहाँ से आया था जिसमें लैग लॉग में आपको कंफ्यूज करेंगे, तो आपको पता होना चाहिए कि लैग पहले होता है, फिर लॉग होता है और फिर स्टेशनरी होता है। तो ये ग्राफ आपको याद रखना है, लैग लॉग में कंफ्यूज करते हैं। तो एक एमसीक्यू यहाँ से बन जाएगा आपका। जियोमेट्रिक में क्या होता है, आपके सारे सेल जो होंगे वो डिवाइड करते रहेंगे, कोई कांस्टेंट नहीं होगा। कंडीशन फॉर ग्रोथ, सबसे पहले आपको ग्रोथ के लिए क्या क्या चाहिए होते हैं, वाटर, ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट, टेम्परेचर।
ये किसके लिए चाहिए होते हैं? आपकी प्लांट ग्रोथ के लिए। एनिमल ग्रोथ के लिए भी अलग चीज़ें होती हैं, पर यहाँ पे अलग होंगी, ठीक है। वाटर में क्या क्या होता है? वाटर किस चीज़ में हेल्प करेगा? एंजाइम वाली एक्टिविटीज़ में हेल्प करेगा, आपके लीफ वगैरह की टर्जिडिटी में हेल्प करेगा, शेप प्रोवाइड करता है वाटर। ऑक्सीजन आपको पता है कि एरोबिक रेस्पिरेशन के लिए ज़रूरी है, एनर्जी देगा। न्यूट्रिएंट, माइक्रो, माइक्रो ये रिक्वायर फॉर ग्रोथ होते हैं। अब न्यूट्रिएंट वाला चैप्टर जो है वो भी आपको मतलब ऐसे कराऊंगी जिसमें आपको सारा याद करना होगा, ठीक है। न्यूट्रिएंट वाला चैप्टर जो है वो ईजी है और न्यूमेनिक्स याद करेंगे ना उसके तो आपको ईजिली वो चैप्टर हो जाएगा और आपके नंबर नहीं कटेंगे। क्योंकि बायो में ऐसा होगा कि आपके थर्टी में से ट्वेंटी एट क्वेश्चन तो बन रहे होंगे, क्योंकि ईजी आता है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आपका बहुत ईजी आया था, ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आपका थोड़ा सा उन्होंने मतलब मीडियम मॉडरेट लेवल का कर दिया था, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आपका एक अच्छे लेवल का पेपर आएगा, ना ज़्यादा टफ ना ज़्यादा ईजी, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन फिर आपके यहाँ पे तीन प्रोसेस आ जाते हैं, differentiation, de differentiation, re differentiation. Differentiation में आपका डिपोजिशन और इनलार्जमेंट होता है। डिपोजिशन मतलब आपका प्राइमरी मेरिस्टम जो होगा प्राइमरी टिश्यू वगैरह बनाने लग जाएगा, जैसे रूट्स वगैरह में ये आपका डी डिफरेंस देख मतलब डिफ्रेंशिएशन देखने को मिल सकता है। डी डिफ्रेंशिएशन, डी डिफ्रेंशिएशन आपका कहाँ पे होगा, जहाँ पे आपके जो सेल होंगे वो डेड होने लग जाएंगे। जैसे कॉर्टेक्स होता है, वो कॉर्टेक्स आपका डी डिफ्रेंशिएशन करके कॉर्क कैम्बियम बनाएगा। कॉर्क कैम्बियम आपने पढ़ा होगा अगर सिक्स चैप्टर में, तो वो लास्ट में आपका मतलब जो पेड़ हो जाता है जब बहुत पुराना हो जाता है तब। सेम आपका मेडुलरी रेज से वस्कुलर कैम्बियम का बनना। रीडिफ्रेंशिएशन क्या होता है, जब आपका कॉर्क कैम्बियम बन गया उसके बाद रीडिफ्रेंशिएशन होके वो दो लेयर और बनाएगा, फेलम और फेलोडर्म, ठीक है। तो रीडिफ्रेंशिएशन का एग्जाम्पल आपको यहाँ से मिल जाएगा। डेवलपमेंट की बात करते हैं देन, अब आपको डेवलपमेंट में कौन से हार्मोन आएंगे और आपका अभी थोड़ा सा एक सेक्शन बढ़ जाता है जहाँ पे प्लास्टिसिटी की बात करेंगे हम। प्लास्टिसिटी से डायरेक्ट एग्जाम्पल से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। डेवलपमेंट में आपकी क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, ग्रोथ, मैचुरेशन और सेनेसेंस। सेनेसेंस का मतलब क्या होता है, बूढ़ा होना, ठीक है। ग्रोथ मतलब आपकी बड़ाई होना, मैचुरेशन मतलब पक्का होना, सेंसेशन मतलब बूढ़ा हो जाना, एकदम आपका डेवलपमेंट पूरा हो जाएगा। इंक्लूड और changes occur in life time, तो डेवलपमेंट में वो सारे चेंजेस आएंगे जो लाइफ टाइम में हुए, इसलिए बुढ़ापा भी आपका इसमें गिना जा रहा है। Affected by environment and internal factor, environment से अफेक्ट होगा आपकी डेवलपमेंट और इंटरनल फैक्टर मतलब जो पेड़ को मिल रहा है न्यूट्रिएंट, वाटर, ऑक्सीजन, उसके अंदर अगर सही मात्रा में जा रहे हैं तब। प्लास्टिसिटी क्या होती है, behaviour of plant in change environmental condition. तो जब आपका प्लांट अलग बिहेव करने लग जाएगा अगर आपके इन्वायरमेंटल कंडीशन में चेंजेस हो रहे हैं, जैसे हेट्रोफिली होता है। हेट्रोफिली में क्या होगा, जहाँ पे एक सिंगल प्लांट होगा पर उसकी लीफ जो होंगी वो अलग तरीके की होंगी। जैसे इन्वायरमेंटल फैक्टर की वजह से आपका बटर कप की जो इमेज होती है, इमेज नहीं, आपका जो लीव्स होती हैं वो अलग अलग हो जाती है। इमेज आप एक बार एनसीईआरटी से देख लेना।
इन चैप्टरों के नोट्स मैं रिटर्न ही रखूँगी क्योंकि बनाने में टाइम लगेगा और इनको जल्दी जल्दी अगर हम करेंगे और आपको नोट्स ही डायरेक्ट नोट करने होंगे। अभी क्योंकि इनको लिखोगे तो ये याद भी हो जाएँगे। ठीक है? डेवलपमेंट में क्या होता है आपका कोरिएंडर जो होगा वो प्लास्टिसिटी दिखाएगा, ये या हेट्रोफिली दिखाएगा, ठीक है? इटियोलेशन एक यहाँ पे शब्द आ जाता है, ये मैंने ऐड कर रखा है ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो यहाँ पे हो जाता है जब सीड विदाउट लाइट ग्रो करता है तब आपको उसको इटियोलेशन बोलते हैं। उसके बाद इंट्रिंसिक फैक्टर आएँगे, जैसे आपके इंट्रिंसिक फैक्टर होते हैं क्या है पेड़ के जीन और आपके इंटरसेलुलर फैक्टर जो होंगे वो पीजीआर मतलब प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आपके इंटरसेलुलर हो जाएँगे। इंटरसेलुलर मतलब जो आपके आपस में कनेक्टेड रहेंगे। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में आपके पास नॉर्मल ग्रोथ और स्ट्रेस कंडीशन में दो होंगे, एक पीजीआर होगा, एक पीजीआई होगा। जो पीजीआर होंगे वो प्रोमोटर होंगे, मतलब आपकी ग्रोथ को प्रमोट कर रहे होंगे, पर जो पीजीआई होंगे वो इनहिबिटर होंगे। अब प्रोमोटर में कौन कौन से आते हैं, इनहिबिटर में कौन कौन से आते हैं, वो आपको याद रखने हैं। प्रोमोटर में जो हार्मोन आते हैं वो आपके होते हैं ऑक्सिन, जिबरलिन एंड साइटोकाइनिन, ठीक है। उसके बाद इनहिबिटर में आपके पास ए बी ए आएगा, एब्सिसिक एसिड और इथाइलिन आएगा। अब ऑक्सिन के बारे में पढ़ेंगे, जिबरलिन के बारे में पढ़ेंगे। ऑक्सिन जो होता है आपका ग्रीक वर्ड से लिया गया है ऑक्सियन। ऑक्सियन का मतलब होता है टू ग्रो। जैसे कि आपने पढ़ा होगा छोटी छोटी क्लासेस में तो नहीं, बट आपकी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा कि आपको जो कुकुम्बर की बेल होती है, मतलब ककड़ी की बेल होती है, उसकी टिप पे ऑक्सीजन ऑक्सिन होता है, जिसकी वजह से वो ग्रो करता है। ऑक्सीजन गलती से निकल गया, जिसकी वजह से वो ग्रो करता है, ठीक है। तो आप ये याद रखना कि ऑक्सीजन का मतलब होता है टू ग्रो। तो ये किसने आपकी खोज की थी? Charles Darwin and Francis Crick ने वर्किंग किया था किसमें? फोटोट्रॉपिज्म में, कैनरी ग्लास ग्रास पे, कॉलियोप्टाइल। तो इसमें यही होता था कि आपका जो उसका टिप होगा वो किस तरफ को होगा? सूरज की तरफ को। तो देन आपका जो एफ डब्ल्यू वेंट थे, मतलब एक साइंटिस्ट का ही नाम है, उन्होंने ओट पे काम किया। ओट का साइंटिफिक नेम है आपका एवेनिया सटाइवा, याद रखना है। अब यहाँ पे मेन जो नाम आ जाएँगे कि किस साइंटिस्ट ने खोज किया, किसने आइसोलेट किया और आपका कहाँ से आइसोलेट किया, ठीक है। साइंटिस्ट डिस्कवर ऑक्सीजन डार्विन लिखोगे। ऑक्सीजन आइसोलेट अगार प्लेट में केस ने किया था एफ डब्ल्यू वेंट ने, और आइसोलेट अलग मतलब अलग से होंगले स्मिथ ने किया था। रोल ऑफ ऑक्सीजन पढ़ने हैं। अब इनके रोल इंपॉर्टेंट है क्योंकि कहीं पे आपसे पूछ लेंगे कि ऑक्सीजन के अपोजिट रोल किसके हैं, तो आपको वो याद रखना होगा। तो ऑक्सीजन क्या, सॉरी ऑक्सीजन क्या करता है आपका एपिकल डोमिनेंस बढ़ाता है। एपिकल डोमिनेंस मतलब आपका जो प्लांट का टिप होगा या एपिकल होगा वो ग्रो करेगा, ठीक है। ब्रांच डिसेंडिंग मतलब ब्रांच बननी कम कर देगा। जैसे कोई पौधा है अगर वो इसकी ब्रांच इस तरफ को जा रही है तो वो ब्रांच इधर को अलग अलग नहीं बनाएगा, वो सिर्फ आगे को बढ़ता जाएगा, ठीक है, ये याद रखना है। प्रमोट फ्लावरिंग, पार्थेनोकार्पिक, पार्थेनोकार्पिक क्या होते हैं, जहाँ पे आपका ओवरी भी फ्रूट में बदल सकता है। Promote abscission of old leaf and fruit, मतलब अगर आपके जो लीफ और फ्रूट पुराने हो जाएंगे पेड़ पे, मतलब बहुत टाइम हो गया उनको बने हुए, उसके बाद वो झड़ना शुरू, उसके बाद ये वीडीसाइड की तरफ हेल्प करता है। अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि ये मोनोकॉट पे आपका वर्क नहीं करेगा, ये डाइकॉट पे वर्क करता है। किस पे वर्क करता है, डाइकॉट पे। वीडीसाइड मतलब कि आपके जो खरपतवार होती है उसको खर मतलब हटाने के लिए, तो जो बड़े बड़े गार्डन वगैरह होते हैं वहाँ पे डाला जाता है ये, ताकि जो आपके डाइकॉट हैं, डाइकॉट क्या होते हैं आपके ज़्यादा ग्रो करते हैं ना, बड़े पेड़ होते हैं, तो वो ख़त्म हो जाए। अब useful in cell division and xylem differentiation. अब जिबरलिन एसिड के बारे में पढ़ेंगे। जो जिबरलिक एसिड होता है, ई कुरोसावा ने इसकी स्टडी की थी, किस पे की थी, उसको बैकेन डिजीज अकर हुआ था राइस प्लांट पे, जहाँ पे सिम्टम्स ऑब्जर्व हुए थे, और किस फंगस की वजह से हुए थे, जिबरला फुजी कुरई, ठीक है। उसके बाद in plant more than such chemical G A one, G A two, G A three. Then gibberellic acid के रोल पढ़ेंगे हम। जिबरलिक एसिड के रोल क्या होता है, ये आपका एक्सिस ऑफ ग्रेप्स में हेल्प करेगा, मतलब उनकी लेंथ बढ़ाने में। उसके बाद it improve shape and size of some fruit like pear and apple. तो मतलब यहाँ पे दिख रहा है ना आपको कि पेयर एंड एप्पल एक्सेप्ट करके बोला है, मतलब इंपॉर्टेंट बोला है, अलग से बोले गए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आपका। It promote malting, malting मतलब आपका किसी भी चीज़ को ब्रीवर इंडस्ट्री होती है ना, जहाँ पे आपको चीज़ों को क्या करना पड़ता है, बहुत पकाना पड़ता है, तो वहाँ पे काम आएगा। और सीड फॉर्मेशन को क्या करता है, हेजेंट मतलब रोक देता है। G A increase ripening fruit on tree, मतलब फ्रूट को पकाने का काम करेगा ट्री पे। Increase production of sugar crop, sugar cane crop. Cytokinin क्या होता है आपका, साइटोकाइनिन किसने खोज की थी, स्कूग एंड मिलर ने, तो इम्पोर्टेंट है। रोल पढ़ेंगे। रोल में क्या होता है, division in young leaf, it promote division of chloroplast, overcome apical dormancy, apical dormancy के ओवरकम कर देता है और प्रमोट ब्रांचिंग। तो ये किसके अपोजिट काम कर रहा होगा आपके, जहाँ पे आपका ऑक्सिन था वो क्या कर रहा था, एपिकल डोरमेंसी को बढ़ा रहा था, प्रमोट ब्रांचिंग नहीं कर रहा था, तो ये उसके अपोजिट हो गया। It promote lateral branch, prevent leaf sensation, मतलब लीफों को झड़ने से रोकता है, और मोबिलाइज फूड मतलब फूड के मोबिलाइजेशन में काम करता है। इथाइलिन के बारे में पढ़ेंगे, किसने खोज की थी, कजन्स ने। Ripened orange chemical form which can promote ripening of banana. तो आपके ऑरेंजों को बनाना के पास में रखा गया होगा, तो उसमें क्या होगा कि जो आपके ऑरेंजेस थे उन्होंने कुछ ऐसा केमिकल फॉर्म किया जिससे आपके जो बनाना थे वो पक गए, ठीक है। Role of role of ethylene, it promote fruit ripening, वही कि आपके फ्रूट को पकाता है। It promote abscission of fruit flower and leaf, it promote root hair development, it bring rice plant above water surface and elongation और इंटरनेट। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट यही है कि आपका ये फ्लावरिंग करेगा, प्रमोट ही कर रहा है सब चीज़ों को, ठीक है। एब्सिसिक एसिड, यहाँ पे तीन रोल मतलब केमिकल थे जो पहले बनाए गए थे, डोरमिन, एब्सिसिन टू और इनहिबिटर बी, तो इन तीनों से मिलकर आपका एब्सिसिक एसिड, मतलब लास्ट में उसको एब्सिसिक एसिड ही बोला गया। In general inhibitor of plant growth, inhibitor मतलब प्लांट ग्रोथ को रोकता है। Seed, it promote seeds dormancy, seed की जो मतलब सीड कितने टाइम तक सो सकता है या वो कितने टाइम तक आप इसको स्टोर कर सकते हो, ऐसे आप बोल सकते हो, उसको बढ़ाता है। It close stomata in water stress condition, जब स्ट्रेस वाली कंडीशन हो जाती है जहाँ पे आपका स्टोमाटा क्लोज करने के लिए आपका एब्सिसिक एसिड हेल्प करेगा। It angst मतलब आपका किस किस के हार्मोन के अगेंस्ट ये एक्ट करता है, जिबरलिक एसिड, और जिबरलिक एसिड आपको पता है क्या करता है, सीड डोरमेंसी ब्रेक करता है, पर ये उसको प्रमोट करता है। उसके बाद photoperiodism, some plant require light for flowering, not only light requires, कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिन्हें लाइट की ज़रूरत पड़ती है और जो लाइट होती है वो उसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा प्रोवाइड मतलब चाहिए होती है उनको, तो उसको फोटो पीरियोडिज्म बोलेंगे। वर्नलाइजेशन क्या होता है, जब आपके कुछ ऐसे फ्लावर फ्लावरिंग सीजन्स होते हैं या फ्लावरिंग प्लांट होते हैं जो डिपेंड करते हैं किस पे, कोल्ड ट्रीटमेंट पे। तो इस चैप्टर में आपके जो इम्पोर्टेंट है वो ये हार्मोन है और इन हार्मोन के रोल है, ठीक है। और आपके जो साइंटिस्ट ने इनकी खोज की थी, और ये दो ग्राफ आपके इम्पोर्टेंट हो जाएंगे। तो इन नोट्स को आप हाथ से लिखना, ठीक।